करेंगी कोरोना वाइरस जो एक तरीके से पूरे क्रॉस द वर्ल्ड Spread हो चुका है जो बीमारी है उसे हम कहते हैं COVID-19 और यग वायरस है वो SARS-CoV-2 है अब यह जो situation प्रेट होई है इस situation का फायदा एकनॉमिक जो बैनेफिट है वो चाइना किस टाइब से उठार रहा है इसी इक हम कहते हैं चाइना कोरोना वाइरस बिजनेस मॉडल और इस पर बहुत सारे इंपोर्टेंट आर्टिकल्स वास्टिंगेटन पोस्ट और बहुत से जो इंपोर्टेंट इंटरनेशनल निउस पेपर उस पर आया भी है उसको समझने का कोशिश करेंगे कि यह जो क्रैसिस के सिच्वेशन ह में जो इकनॉमिक बेनेफेट है वो चाइना किस टाइप से उठा रहा है कैसे उठा सकता है जो मन में आपके आएगा में ली कि वो मास्क बेच रहा है यह सब चीजह है लेकिन इसके अलावे कुछ इंपोर्टेंट आस्पेक्ट हो उसको भी हम लोग डिसकस करेंगे ठीक है तो यह इंपोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि जो भी स्टिप चाइना के दौरा लिया जाएगा जो भी कदम चाइना आपका उठाएगा वो बेसिकली वर्ल्ड और को भी डिसाइड करेगा फ्यूचर में जो यूएसे है उसकी जो सुप्रेमेसी है वो लागातार कम ह हो रही है और फ्यूचर में भी कम हो सकती है और यह जो सुप्रेमेसी है अगर यह कम होती है तो जो वैक्यूम क्रियेट होगा यह जो वैक्यूम क्रियेट होगा इसको कौन फिल करेगा रश्या करेगा कि चाइना करेगा फिलाल के लिए जो अपियर हो रहा है जो चाइना है वो इस vacuum को fail कर सकता है और वो तब कर सकता है जब वो एक प्रकार से इस प्रकार का यह जो इसने business model अपना बना रखा है coronavirus से related इस business model को follow करते हुए अपनी economy को तेजी से grow करें तो इसी कौम लोग समझने का कोशिश करेंगे कि basically यह model क्या है So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey, so before I start let me tell you about Anacademy, so अगर आप IS exam की तयारी कर रहे हैं, so आपके लिएक important information है 26th of April से I am launching current affairs course जिसमें हम 2 साल का current affairs cover करेंगे prelims 2020 के लिए, तो आपका prelims होगा उससे पहले ही आपका पूरा 2 साल का current affairs आपका cover हो जाएगा इसके अलावा 1st June से International Relations का course शुरू हो रहा है और 1st July से Answer Writing का course शुरू हो रहा है, तो आप जल से जल आन Academy से जुड़ सकते हैं, और ये course आपका चली रहा है, ठीक है, जिसमें हम लोग एक प्रकार से अगर आप देखो तो पूरा ही, जितना भी चीज आपको पढ़नी है, quality, history जितने भी subject हैं, उसका सभी subjects को कराया जा रहा है, इस course के अंदर, अभी अगर आपने नहीं किया है, तो इसको आप जरूर से join करो, recorded classes भी आपको देखने को मिलेगी, I am also taking two years current affairs में, तो यहाँ पे जो classes हैं, वो आपकी सोबे से शुरू होती हैं, रात तक classes चलती रहती हैं, तो यह आपके लिए बहुत help करेगा to crack this exam, मदब at least जो prelims है, उसको clear करने में, यह course आपके लिए बहुत मदद करेगा, अब आपको करना क्यान academy से जुडने के लिए, आपको याद रखना है, जो बच्चे 2020 की तारी कर रहे हैं, वो one year का subscription ले सकते हैं, जो 2021 और beyond की कर रहे है वो two year का subscription ले सकते हैं, और इस code को ध्यान में रखना है, SPLIB, जैसे आप इस code का इस्तमाल करोगे, जो यह amount है, 40,000, it will reduce by 10%, और यह amount है, यह भी reduce हो जाएगा by 10%, तो आपे मेरे courses के अलावा, इंडिया के top 80 plus educators के जो courses हैं, आपके लिए free होंगे, तो आपकी पूरी GS, आपसल, necessary, सभी चीज़े इसके अंदर included है, और एक बार ही नहीं, बार-बार आप जो है course कर सकते हैं, मतब क्योंकि duration based आपका यह होता है, तो अगर course कई बार आएगा, तो कई बार आप उसको कर सकते हैं, तो करना कहा है, आपको download करना है, UPSC, CSC select करना है, और फिर आपको code डालना है that is SPLIV, चली शुरू करता है, अगेन important हो जाता है यह topic, तो इसके क्या-क्या important aspect है, उसको थोड़ा सा समझने का कोशिश करते हैं, तो चाइना एक ऐसा देश है, जहां से, मतब चाइना का जो reason है, वहान, वहान से यह virus आया, अगर आप देखोगे, तो चाइना के वहान में ही जो एक institute है, विरोलाजी से related, विरोलाजी मतलब में जो science है, वाइरस से related, वह institute भी located है, वहान में ही, और यह भी कई सारे, मतलब अगर आप देखोगे, यह भी एक opinion दिया जाता है, कि यह जो virus है, यह में भी lab created है, यह भी एक प्रकार का theory है, लेकिन कुछ जो points हमें ध्यान र से recover हो रहा है, although यह कहा जा रहा है कि second wave से वो देखने को मिल रही है, यह देख सकते, बट में भी चाइना को पता है कि वो इस चीच को manage कर लेगा, लेकिन इस समय जो चाइना की position है, वो यह है कि across the world, जितने भी business center, financial center, वो पूरे तरीके से बंद है, चाहे आप New York की बात करो यूरोपियन देशों की बात करो, या फिर USA जो है वो इंडिया में की भी बात करो, तो जो major business centers, economic centers, financial centers, जितने भी हैं वो पूरे तरीके से बंद है, लेकिन अगर आप दो जगहों की बात करो, एक है बीजिंग और संगाई, वोहान से मातर एक है 1100 किलोमेटर, एक है 800 किलोम परसनल के जो बड़े-बड़े लोग है, वो सभी इनी दो शहरों में उनका घर है, रहते हैं, लेकिन कोई भी ऐसा कोई celebrity अफेक्ट नहीं हुआ है, कोरुना वाइरस के वजए से, UK में देखो तो उनके प्राइम मिनिस्टर अफेक्ट हुए, USA में देखो, तो बहुत सारे ह लेकिन चाइना में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है, और बीजिंग और संगाई वहां का बिजनेस सेंटर है, तो कहने का मतलब अगर पूरे तरीके से विश्व लॉक डाउन है, लेकिन चाइना में जो काम है वो चल रहा है, जो वर्क है वो शुरू हो गया है, तो य क्यों वो आ रहे है चाइना से, क्योंकि चाइना में सब कुछ अब ओपन हो रहा, इवन वुहान में भी चीज़े ओपन हो रहे है, बीजिंग और संगाई की बात करो तो वहां पे पहले भी इतना कोई इंपैक नहीं था, जो चीज़े थी वो as usual थी, अगर आप compare करो, USA और इटली जैसी जगाओ के, जो की 12,000 और 8,000 किलोमीटर है, लगभग है ना, 12,000 या 8,000 ऐसे किलोमीटर है, वुहान से, वहीं जो वाइरस वहां तक पहुच गया है, लेकिन मातर 1100 और 800 किलोमीटर जो बीजिंग और संगाई है, वहां उसका impact minimum देखने को में तो यह एक opportunity थी चाइना के पास, कि बीजिंग और संगाई में जहां पर उनकोमेक्स में business work है, वो चलता रहे, और अगर यह जो lockdown की situation है, इसमें जो situation ही create हो रही है, उसमें basically वो जो economic अपनी growth है, वो maintain कर पाए, ठीक है तो यह बहुत important है, तो Chinese worker अपने काम करना उन्होंने शुरू कर दिया है United States और Europe की बात करो तो वो पूरे तरीके से बंधी है, उसके बाद जो world है वो busy है, pandemic इस महामारी से लडने के लिए, है ना, और although जो export है, वो काफी reduce हुआ है, लेकिन एक जो export है, जो virus का यह export है, जो पूरे देश है, वो पूरे तरीके से हम यह कह सकते हैं कि पूरे तरीके से इस virus जो कि again export हुआ है, इससे लड़ रहा है, इस जो situation में वो लड़ रहा है, अब यहाँ पर जो business opportunities है, जो economic model है, क्योंकि बहुत मास में चीज़े produce हो रही है, Chinese produce कर रहा है, और demand इस समय मास्क की है, kits की है, जो testing kits है, तो अगर आप देखोगे, तो बहुत से ऐसे जो Chinese kits है, ज Dutch government को जो दिये गया था, चाइना ने लगबग 1.3 million N95 mask दिया था, नीदरलेंड को, उसमें 50% आपके defective निकले है, ठीक है, और यहाँ पे दूसरा जो एक point है, जो doctors पहनते है, मतब doctors जो एक protective drug सा जो पहनते है, जिसे PPE कहते है, तो वो Italy ने चाइना को दिया था, उस समय दिया अब चाइना उसी को बेच रहे हैं, किसको Italy तो यह basically show क्या करता है, चाइना की approach, एक mindset को कि कैसे, इस situation को, जैसे जो business man का mindset होता है, कि यह जो situation, इस situation से कितना अधिक profit ले लिया जाए, कि अगे future का जो profit है, वो भी आज ही ले लिया जाए, यह point है, दूसरा जो इतने सारी defective च कहा गया, चाइना के दौर तो उसमें यह कहा गया, कि देखो, जो हमने आपको mask दिया था, उसमें surgical, non-surgical दोनों है, तो अगर आप non-surgical mask को surgical में use करोगे, तो वो आपको defective ही लगे है, मतलब उन्होंने इसाफसा मना कर दिया, कि ऐसा कुछ defective नहीं है, ठीक है, तो यह दोन इसको river में फेक देते हैं, ऐसा उनका कहना, तो यह कहने का क्या मतलब है, कि चाइना जो भी यह situation create हो रही है, उसका काफी ज़्यादा economic benefit लेने का कोशिच, चाइना ने किया है, दूसरा अगर आप point देखो, चाइना can take advantage of being the first country, to start recovering from the novel coronavirus, to take over these industries of the future, Beijing is planning to use the downturn in the western economies, to its benefit, कि अगर जो western countries पूरी तरीके से बंद है, तो उनका जो market share है, उनका जो market है, उस market को चाइना को पाई कर लेगा, क्योंकि चाइना में जो काम है, as usual, आपका normal सा शुरू हो गया है, home to some of the world largest and most capable firms, देखो 2008 की जो financial crisis थी, उसमें चाइना ने इस चीज को सीखा, और उसने बड़ बड़ी इंडस्ट्री और जाइंट्स क्रियेट किये, और इस समय अगर आप देखोगे, तो वही बड़ी companies और जाइंट्स चाइना को help कर रही है, कि वो अपने influence को, economic influence को increase कर सके, दूसरा point है, जितना भी USA और यूरोप की जो देश की जो company है, जो चाइना में अभी काम कर हैं, उनके shares बहुत तेजी से down हुए हैं, और उन shares को चाइना ने खरीद लिया है, मतलब shares की जो price है, बहुत down हुआ, तो चाइना की जो सरकार है, या directly or indirectly उन्हों भाई कर लिया, तो USA और यूरोप की companies चाइना के अंदर काम कर रही है, जो है, उस पे भी maximum share है, या जो stakeholder है, व मिल रहा, तो इसमें क्या है कि जो major stakeholders है, जो की चाइना, जो की world के economy को determine करते है, जो की world के economy को decide करते है, उस पर पूरे तरीके से जो control influence आपका चाइना कर रहा है, और धिरे धिरे वो increase भी कर रहा है, ये कुछ points है जो आपको ध्यान रखना है, तो चाइना की अगर आप बात क कि बांकी सारी चीज़ें तो बंद है, ठीक है, चाइना इस रैंपिंग अप production of medical supplies, ingredients of pharmaceuticals, जो दवाईयों के ingredients है, उसको भी, उसके supply को भी increase कर रहा है, calling for the post-corona, virus expansion of Chinese companies abroad, especially in key sectors, future की जो companies हैं, 5G, high speed rail, new energy vehicles, artificial intelligence, industrial internet, इन जगहों पे भी, इन एरियास में भी जो चाइना की companies हैं, वो तेजी से work कर रहे हैं, इस situation में, ठीक है, तो यह भी help करेगा, कि चाइना future के इन industries पर भी, future में अपना control और अधिक कर लेगा, it is possible to turn the crisis into an opportunity to increase the trust and the dependence of all countries around the world of made in China, यह जो brand है, made in China, इसके उपर पूरे तरीके से जो dependency है, वर्ल्ड की, वो increase कर दी जाए, इस situation में, यही एक basic theme है, चाइना का business model है, ठीक है, जो dependency है, वर्ल्ड की made in China पर बहुत टेजी से increase कर दी जाए, ठीक है, इस session में इतना ही, I hope यह session आपके लिए helpful रहा होगा, यह request to you all, कि आप like जरूर करें, share जरूर करें, और let's crack UPSC CSC को जरूर से subscribe करें, thank you everyone and let's crack it.